हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Mamta Johary और Mamta Johary Vlogs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे PHILIPS Viva Collection Induction के बारे में। फ्रेंड्स, मैंने फिलिप्स इंडक्शन का full review and unboxing video बनाया है। उस वीडियो को आप सबका बहुत बहुत प्यार मिला है। फिलिप्स इंडक्शन पर टाइमर कैसे सेट करें उसका भी मैंने एक वीडियो बनाया है। पूड़ी पापड़ बहुत आसानी से फिलिप्स इंडक्शन पर कैसे बनाएं, इसका लिंक मैं आप सभी को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप लोग चेक कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, मैंने अपने चैनल पर व्लॉग्स भी डाले हैं, रेसिपीज़ वीडियो भी डाले हैं। मैं ये चाहती हूँ कि आप मेरे व्लॉग्स, रेसिपीज़ वीडियो वॉच करें और उसको भी अपना प्यार दें और कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं कि और आप लोग मेरे चैनल पर क्या-क्या देखना चाहते हैं। अब आ जाते हैं वीडियो के टॉपिक पर। आज का टॉपिक है फिलिप्स इंडक्शन gas के मुकाबले बेस्ट क्यों है दोनों के comparison में। फिलिप्स इंडक्शन फर्स्ट किफ़ायती है, खूबसूरत है, जगह कम घेरता है। जब किचन में रखेंगे तो आपके किचन की शान बढ़ जाएगी। लगेगा ऐसा कि किचन की, किचन में कुछ दबंग आइटम रखा हुआ है। यूज़ करने में बेहद आसान है, बस एक बार आप लोग ट्राई करें और कुछ भी अगर समझ ना आए तो इंडियन मेनू ऑप्शन का यूज़ करें। कॉम्पैक्ट आइटम है, जहाँ चाहें वहाँ रख सकते हैं। टूर ट्रेवल पर कैरी कर सकते हैं। खूबियाँ तो बहुत हैं, एडवांस गैजेट है, छोटे से छोटा बर्तन भी आप इस पर यूज़ कर सकते हैं और क्लीन करने में भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। बहुत ही आसानी के साथ आप इसको क्लीन कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं तो फुल कुकिंग इसी पर, फिलिप्स इंडक्शन पर ही करती हूँ, क्योंकि ये किफ़ायती भी है और अब गैस सिलेंडर लगभग नौ सौ हज़ार रुपये के पास पहुँच गया है। गैस की बचत होती है और बिजली की भी सेविंग हो जाती है। और फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को एक स्मार्ट ट्रिक बता रही हूँ। जब भी आप फिलिप्स इंडक्शन का यूज़ करें तो आप अपने घर का कोई भी बड़ा इलेक्ट्रॉनिक गैजेट हो उसे ऑफ़ कर दें, जैसे फ्रिज, टीवी या कोई भी जो आपके यहाँ बड़ा गैजेट हो उसको ऑफ़ कर दें और फिर निश्चिंत होकर बेफिक्री के साथ विदाउट टेंशन आप फिलिप्स इंडक्शन का यूज़ करें। इससे गैस की बचत भी हो जाएगी और अलग से कोई खर्च भी नहीं होगा। फ्रेंड्स, मेरे एक व्यूअर ने ये कमेंट किया था कि कम पढ़े लिखे लोग इस फिलिप्स इंडक्शन को यूज़ नहीं कर सकते, तो मैं उनको इस वीडियो में जवाब देना चाहती हूँ कि कम पढ़े लिखे लोग, अनपढ़ लोग भी आज के टाइम में स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हैं, जो थोड़ा सा ट्रिकी भी होता है। बट फिलिप्स इंडक्शन तो इंडियन मेनू ऑप्शंस हैं उसमें, और जब आप यूज़ करेंगे तो आपको पता चलेगा कि बेहद ही इजी है, कोई भी आपको प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। और अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। जब एक अनपढ़ व्यक्ति स्मार्टफोन चला सकता है तो फिलिप्स इंडक्शन क्यों नहीं यूज़ कर सकता? फ्रेंड्स, जहाँ चाह वहाँ रहा, बस अगर हम चाहते हैं चलाना तो हम ईज़िली चला सकते हैं और नहीं तो फिर अलग बात है। फ्रेंड्स, ये आप सभी लोग जानते होंगे, जो काम हम लोग कर लेते हैं वो आसान और जो हम ना कर पाएँ वो मुश्किल, ये सभी लोगों के साथ होता है। फ्रेंड्स, नए ज़माने के साथ हम सबको आगे बढ़ना चाहिए और नई नई चीज़ों को सीखना चाहिए। सीखना कभी बंद नहीं करना चाहिए। जो भी चीज़ें हमने सीखी, अगर हमारे काम ना भी आ सकें तो कोई बात नहीं, हमारे जान में, पहचान में, हमारे फ्रेंड्स में, हमारे रिलेटिव में कोई भी हो, अगर हम उनकी हेल्प कर पाएँ तो वो भी अच्छी बात होगी। कोई चीज़ जो हमने सीखी अगर हमारे काम नहीं आ सकती, कोई बात नहीं, हम दूसरे को उस चीज़ के लिए एडवाइस कर सकते हैं, दूसरे को उस चीज़ की जानकारी दे सकते हैं, ये भी कुछ कम नहीं। शायद उनके लिए वो बहुत काम की चीज़ हो जो हमने उनको सिखाया है। फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि मैं किसी भी कंपनी का प्रमोशन नहीं कर रही हूँ। बस मैं ये चाहती हूँ कि हम लोग, हम सभी लोग आगे बढ़ें और नई नई चीज़ों का यूज़ करें, नई नई चीज़ें सीखें। बस मैं यही चाहती हूँ। फ्रेंड्स, आप अन्य विषयों को लेकर भी मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं, मैं आंसर आप लोगों को ज़रूर दूंगी। अगर क्वेश्चन लॉजिकल होगा तो आंसर आपको ज़रूर दूंगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस को देखने के लिए Mamta Johary Vlogs चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching.